यूपी पुलिस की तरफ से Muharram को लेकर गाइडलाइंस जारी करी गई हैं, जिसमें जिस भाषा का प्रयोग हुआ है उससे शिया समुदाय खासा नाराज है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं शिया के धर्मगुरु Maulana Kalbe Javvad साहब। स्वागत है बहुत आपका Aaj Tak पर। सर, जो गाइडलाइंस जारी हुई हैं, जो आप अभी खुद अपने हाथ में लिए हैं, क्या एतराज़ है?
जितनी जितनी बातें इन्होंने लिखी हैं उनमें सब काबिल एतराज़ है, और इन बातों के ज़रिए से शिया सुन्नी विवाद भी फैलेगा और हिंदू मुस्लिम विवाद भी फैलेगा। आज तक हमने तो नहीं देखा कभी कोई ऐसा कोई आया हो जिसमें लिखा है समस्त पुलिस आयुक्त उत्तर प्रदेश, समस्त वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक और पुलिस अध्यापक प्रभारी जनपद उत्तर प्रदेश दिनांक 19/8/2021 के मनाए जाने वाले Muharram के अवसर पर सुरक्षा व्यवस्था के संबंध में दिशा निर्देश, ये इसके ऊपर लिखा हुआ है। और ये हमारे जो डीजीपी साहब है, मुख्यालय पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश की तरफ से ये है, और इसमें बहुत सी आपत्तिजनक बातें इसमें हैं। और इसमें उन्होंने ये लिखा है कि जो Muharram मनाने वाले शिया हैं वो तबर्रा पढ़ते हैं Muharram में, और उसके अलावा पतंगों के ऊपर तबर्रा लिखकर वो उड़ाते हैं पतंगे, और आवारा जानवरों पर तबर्रा लिखते हैं। इसका मतलब ये मतलब ये कंटिन्यूअस हो रहा है, इनके कहने से पता चलता है। तो इससे पूरे यूपी में टेंशन फैल रहा है कि शिया ऐसा करते हैं, जबकि आप इतने दिनों से यहाँ पर हैं प्रेस में, बल्कि आपसे जो बुजुर्ग हैं उनसे भी पूछ लीजिए कि कभी कोई ऐसा वाकया हुआ है आपके संज्ञान में कि पतंगों पर तबर्रा लिखा गया हो या फिर किसी आवारा जानवर पर तबर्रा लिखा गया आपके संज्ञान में? आपसे जो पचास साल बूढ़े आपके जो सहाफ़ी लोग हैं, अखबार वाले, उनसे पूछ लीजिए कि ऐसा कभी कोई उनके संज्ञान में वाकया है? कोई वाकया ऐसा हुआ ही नहीं है। तो ये क्या लिख रहे हैं फिर? ये अपनी तरफ से गढ़ कर लिख रहे हैं, अपनी तरफ बना के लिख रहे हैं ताकि ये शिया सुन्नी टेंशन इससे फैले, पैदा हो। यही नहीं, इसके आगे भी है कि अति Muharram सांप्रदायिक दृष्टिकोण से अति संवेदनशील है, मुद्दतों से कोई फसाद नहीं हुआ शिया सुन्नी। तो अति संवेदनशील कहाँ से हो गया ये? यानी बहुत ज्यादा विस्फोटक है ये। तो आप बताएं, आपके कोई संज्ञान में शिया सुन्नी फसाद इतने बरसों से हुआ है? कोई कोई ऐसा विवाद हुआ है शिया सुन्नियों में? उन्नीस सौ सत्तानवे से जब से शिया सुन्नी मुआहिदा हुआ है कोई फसाद नहीं हुआ शिया सुन्नी, यानी आज से चौबीस साल से कोई फसाद नहीं हुआ है। और आप कह रहे हैं अति संवेदनशील है, इसका मतलब आप बदनाम कर रहे हैं Muharram को।
Muharram को आप बदनाम कर रहे हैं, उसको समझने के मतलब ये झगड़े की जड़ है ये Muharram, इनके कहने के मुताबिक।
सर, इसमें गाइडलाइन में एक चीज़ और मेंशन की गई है, जैसा कि मैं पढ़ पा रहा हूँ, इसमें एक चीज़ और मेंशन की गई है।
यही नहीं, हाँ,
इसमें लिखा है कि जो आ, सुन्नी और शिया को विवाद ना बढ़ पाए उसके चलते ये सारी तैयारियां की गई हैं। तो मतलब पुलिस की तरफ से
ये तैयारियां की गई हैं, ये ये तैयारियां की गई हैं, ये कटघरे में शियों को खड़ा किया गया है और झूठे इल्जाम लगाए गए हैं। अरे <coughs> जो चीज हो नहीं रही है, आप ये कहिए कि हर रोज शिया जो है वो दो हजार सुन्नियों को कत्ल करते हैं, बाद में आप ये कहिए हमने तो ये हिफाजती तौर पर कहा है। <laughs>
इसमें सर कुछ पढ़ने की भी बात कही गई है, आप बता पाएंगे दर्शकों को कि आपको शिया समुदाय कोई चीज़ पढ़ता है?
हाँ, ये तबर्रा लिखा है कि तबर्रा पढ़े जाने पर, यानी मतलब ये इसका मतलब ये होता रहता है शियों की तरफ से, जबकि Muharram में और जुलूसों में और मजलिसों में कोई तबर्रा नहीं होता।
सर तबर्रा से क्या इन्फ्लुएंस होता है जिसका?
यानी उनके जो खलीफा है उनके खिलाफ वो होता है, जिसको लानत कहते हैं, यानी उसको कहते हैं कि वो पढ़ते हैं ये, यानी उनको बुरा भला कहते हैं। तो ये कहीं नहीं होता, पूरे शिया मजलिसों में उसके सबके पुलिस के पास सबके रिकॉर्ड हैं, वो रिकॉर्ड करते हैं, तकरीरों को रिकॉर्ड करते हैं, जुलूसों को रिकॉर्ड करते हैं। तो कोई रिकॉर्ड दिखाएं वो जिसमें तबर्रा पढ़ा गया हो? सब झूठा इल्जाम है। ये हिफाजत के लिए नहीं किया गया, ये लड़ाने के लिए किया गया है। <laughs> और, और सुन लीजिए, यही नहीं, आ, धार्मिक जुलूसों एवं कार्यों में यौन संबंधी घटनाएं होती हैं, यानी रेप होते हैं इसमें।
सर एक इसमें कबू
शियों के जुलूसों में रेप होते हैं, शियों के जलसों में रेप होते हैं, यौन संबंधी घटनाएं होती हैं। ये यौन संबंधी घटनाएं किसके साथ हुई? ये तो इनको तो अदालत के कटघरे में लाना चाहिए, सबूत दें। आपने पूरी कम्युनिटी को बदनाम किया है। यौन संबंधी घटनाएं होती हैं और गौवंश वध होता है, गाय काटी जाती है। इसका मतलब है हिंदू मुस्लिम फसाद भड़काने की भी इसमें तैयारी है। ये देख लीजिए आप, इसमें देखिए
ये आप देख सकते हैं, हाँ, खुद दिखा रहे हैं कल्बे जवाद साहब।
यौन संबंधी घटनाएं होती हैं।
ये इसमें साफ साफ जो उन्होंने बताया है वो इसमें लिखित में है। हालांकि ये लेटर जो है ये पब्लिक के लिए नहीं था और ये एसपीज जो डिस्ट्रिक्ट्स के थे उनके लिए था, पर ये जो लैंग्वेज है, जो भाषा का प्रयोग किया गया है, उस पर आपत्ति जताई है शिया धर्म गुरुओं ने।
बहुत गंदी लैंग्वेज है
सर ये मैं अभी देख रहा हूँ, आपने कहा, पर इसमें पुलिस का कहना है कि उन्होंने ये सारी, क्योंकि अदालत की तरफ से या कई सारी तरफ से इस तरह की चीज़ें आ रही थी कि जो है हिंसा ना हो या फिर कोविड गाइडलाइंस का फॉलो हो, उसको
ये। कोविड गाइडलाइन नहीं है, इसको कोविड गाइडलाइन कहते हैं। तमाम जितने भी जितने टीवी वाले हैं उनमें आपस में यौन संबंध हैं।
ऐसा ऐसा पुलिस का कहना।
ये अगर हम कह दें तो ये हिफाजत के लिए किया गया है, ये जो झूठा इल्जाम है ये।
ये गाय काटी जाती है Muharram में, इसका मतलब है कि आप हिंदुओं को भड़का रहे हैं Muharram के खिलाफ, हिंदुओं को भड़का रहे हैं Muharram के खिलाफ। कहाँ गाय काटी जाती है, कोई सबूत दीजिए। तो सब झूठे इल्जामात लगाए गए हैं, गंदे इल्जामात लगाए गए हैं कि जिससे पूरा यूपी का माहौल ख़राब हो रहा है, शिया सुन्नी माहौल ख़राब हो रहा है, हिंदू मुस्लिम माहौल ख़राब हो रहा है। और इसकी पूरी जिम्मेदारी हमारे डीजीपी साहब के इस बयान के ऊपर है। और ये कोई कोविड से, यौन संबंधों से और कोविड से क्या मतलब? गाय का वध हो रहा है उसमें कोविड से क्या मतलब?
पर डीजीपी कह रहे हैं कि
ये, ये कहिए कि आप मजमा ना हो, भीड़ ना हो, लोग मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग रहें, ये कोविड है? या हम ये कहें यौन संबंध होते हैं लिहाजा कोविड से इसका ताल्लुक है?
सर, डीजीपी की तरफ से तो कहा गया
डीजीपी के साथ तो कुछ नहीं कहा गया, जो लिखा गया वो हम पढ़ रहे हैं।
नहीं, अभी रिसेंटली बात हुई है तो उनका कहना है कि ये जो चीज़ आई है ये पिछले तीन चार साल से ऐसे ही आ रही है।
हम नहीं जानते आई है कि चार साल से या पचास साल से आ रही है, हमारे हाथ में इस साल का है ये। हमें इस पर एतराज़ है कि आप इन्हें ये ऐसा लगता है कि किसी अलकायदा के मौलवी ने लिखवाया इनको, ये किसी अलकायदा के मुल्ला ने, क्यों वो भी यही इल्ज़ाम लगाते हैं, अलकायदा वाले मुल्ला भी यही इल्ज़ाम शियों पर लगाते हैं जो इन्हीं ने लगाए हैं। इसका मतलब किसी अलकायदा के मौलवी ने इनको लिखवाया, मुल्ला ने लिखवाया ये।
क्या, क्या मांग है आपकी?
अब हम आइए कि वापस लें इसको, और हमने कहा है कि भैया हम किसी भी मीटिंग में शरीक नहीं होंगे। जो बुलाते हैं मीटिंग Muharram की, पीस मीटिंग, पीस मीटिंग, अब पीस मीटिंग का ड्रामा किया जाता है और दंगा भड़काने की पूरी कोशिश की जा रही है, तो ऐसी पीस मीटिंग से क्या फ़ायदा है? लिहाजा किसी भी पीस मीटिंग Muharram की जो अगर के लोग जो बुलाते हैं उसमें हम लोग शरीक नहीं होंगे। और हमारा डिमांड है कि इसको वापस लिया जाए, क्योंकि इससे दंगा, शिया सुन्नी दंगा भी भड़क सकता है और इससे हिंदू मुस्लिम दंगा भी भड़क सकता है। और अगर ये भड़का तो इसकी जिम्मेदारी पूरी पूरी हमारे मुख्यालय पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश पर होगी, जिन्हें ये बयान जारी किया ये।
जुलूस, जुलूस पर भी इस बार भी रोक लगा दी गई।
हाँ, जुलूस देखिए, आप आप कहते हैं जुलूस नहीं निकालो, तब हम कहते हैं आप कोविड के बारे में बात हो रही है, सोशल डिस्टेंसिंग होना चाहिए, कोविड के बारे में बात है, मास्क पहनना चाहिए, कोविड के बारे में बात है, और जो और यौन संबंध हो रहे हैं इससे कोविड से क्या ताल्लुक है, गाय का वध हो रहा है इससे कोविड का क्या ताल्लुक है, झूठा इल्ज़ाम के तबर्रा जानवरों पर लिख कर उस पर छोड़ दिया जाता है जानवरों को। आज तक भी संज्ञान में आपके आया है? अपने बुजुर्गों से पूछ लीजिए कि कभी ऐसा कुछ हुआ है? जो चीज़ हुई नहीं है वो आप झूठी इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप जानबूझकर जो है वो टेंशन फैलाने की कोशिश हो रही है। लिहाजा इस बयान से बजाय अमन कायम होने के इससे दंगा भड़कने का ख़तरा है, हम ये समझते हैं इसे। लिहाजा इस बयान को वापस लिया जाए और जो है और उसके बाद जो है वो, वो किसी पीस मीटिंग में जब तक तो बयान वापस नहीं होता है किसी पीस मीटिंग में हम लोग शरीक नहीं होंगे।
किसी के विरुद्ध कार्रवाई की भी मांग करेंगे इस तरह के भाषा का प्रयोग सुन के?
अब ये योगी जी के ऊपर है, अगर वो समझते हैं कि ऐसे शख्स को रहना चाहिए तो है, अब बाजार का हुकूमत में तो है नहीं, लेकिन ये कि बहुत ही गलत बयान इनका है और इससे बहुत ज़्यादा खराबियाँ पैदा हो रही हैं। अब ये योगी जी के ऊपर है कि इसको गंभीरता से लेते हैं कि नहीं लेते।
शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ शिया धर्मगुरु Maulana Kalbe Javvad, जिनका सीधा कहना है कि ये जो गाइडलाइंस हैं ये अमन चैन कायम नहीं करेंगी बल्कि बिगाड़ेंगी, फिर चाहे वो शिया सुन्नी के बीच हो या फिर हिंदू मुस्लिम के बीच हो। कैमरामैन नीरज कुमार के साथ समर्थ श्रीवास्तव, Aaj Tak.